खबरों में बने रहनी के लिए बेल आइकॉन दबाईगे और एबिपी न्यूस को सब्सक्राइब कीज़ेगे बहुत धीमी है तो महराष्ट्र में 50-50 के फॉर्मूले पर फस गई ये बात शिवसेना और बीजेपी आमने सामने हैं शिवसेना के संजेर राउत ने कल एक बयान दिया और कहा कि हमारे पास और भी ऑप्शन से तो महराष्ट्र में बीजेपी विधायकों की बैठक में नहीं आया है आदित ठाकरी ने भी अपना कॉंकर दौरा जो था उसको रद कर दिया है लगातार बैठकों का दौर जारी है चाहे NCP कॉंग्रिस की बैठकों चाहे शेवसेना की बैठकों और चाहे बीजेपी की बैठकों तो बिल्कुल शो अपना दोनों तरफ बैठो को कर दोर चल रहा है और इस बीच घर के बाहर आदित ठाकरे को सीम बनाने की पोस्टर तक लग गए हैं आदित ठाकरे को मुख्यमंत्री बनाने की मांग कारेकरताओं की तरफ से की जा रही है यानि कि शिवसेना ने अब भी भराश्र में विधान सबाद चुनाओं का परिणाम आये तकरीबन एक हफता हो चुका है पर गडबंधन के सातियों बीजेपी और शिवसेना के बीच साठगाट अब तक नहीं बनी है और रसा कसी अभी भी जा रही है तो कारण है कि अब तक सरकार नहीं बन पाई है और इ नेताकार करता तो नहीं पहुचे हैं पर जुनेताकार्य करताओं का संदेसा कर और संधेश का संदेश यह वास अलग अलग जगह मुंबई के पोष्टर दिखाई दे रहे हैं अब घर के बाहर पुश्टरों की संख्या और ज्यादा लगी है कल तक केवल एक पोस्टर होता था जिस पर लिखा रहे था कि सीम बने इस बार आदित ठाकरे पर आज तक्रीबन चार पोस्टर यहां पर दिखाई दे रहे हैं और संदेश स्पस्ट है कि इस बार आदित साहब ठाकरे को मुख्यमंत्री बनाया जाए शिवसेना की तर तो अमानरा शिवसेना के संजेर राउत ने कहा कि हमारे पास और भी आप्शन्स मौजूद है इस पर बीजेपी नेता सुधीर मंगंटिवार ने कहा कि शिवसेना को मीडिया में बयान बाजी करने की बज़ाए बीजेपी से सीधी बातचीत करनी चाहिए देखो फार्गमजा जो होता है न वो प्यार मुहबबत का होता है फार्गमजा जो होता है वो विश्वास का होता है आकड़े आते है जाते है आकड़ों में मज जाईए प्यार से शिवसेना भाजब की चर्चा होगी और चाय के मिठास के साथ ही ये चर्चा भी समाप्त हो और शोबना सब के बीच बीज़पी के विधायक दल की बैठक भी शुरू हो गई है और विधायक दल की बैठक में बीज़पी के विधायक इस संकल्प के साथ पहुँचे किसी एम फटनवीशी होंगे देखो पूरे दल के मन में और पूरे महराश के मन में एक ही नाम है और वह नाम है देविंद्र फड़मिजी और आगे की प्रक्रिया इतनी है कि बहुती जल शपत भी दी होगा और महाराश्ट को फिर से एक बार सक्षम और पूरे पास साल काम करने वाली सरकार देवेंद्र रफदमीजी के रूप में मिले तो महाराश्ट्र में बैठकों का दौर लगातार जारी है लेकिन सरकार बनने की रफ़तार बहुत दीमी है अमांदरा एंसीपी के विधायकों की भी बैठक चल रही है कॉंग्रेस ने शिवसेना बढ़ोरे डाले हैं लेकिन एंसीपी के नेता प्रफुल पटेल ने साफ का आए कि बीजेपी शिवसेना के मामले में वो कुछ नहीं बोलेंगे शिवसेना को सरकार बनाने का मैंडेट महराश्टर की जनता ने दिया है और उन्होंने सरकार दोनोंने मिलकर बनाना चाहिए हम लोग कॉंग्रेस और राष्टरवादी और हमारे मितरपक्ष जो है हम लोग विरोध में रहेंगे और विपक्ष की जो भूमी का है वो हम अच्छे से निभाएंगे अब जोहां तक उनके आपस में जो भी मद्वेद और ये सब मीडिया में आता है अब इसके बारे में कोई हमारे पास कोई अपचारी कोई आधार नहीं है जिसके से हम किपनी कर सके और इस भी शिवसेना प्रस्तावाला तो कॉंग्रेस में भी बैटल को का दौर जारी है लगातार शिवसेना पर डोरे डाल रही है कॉंग्रेस लेकिन न्सीपी के नेता जो हैं वो कहते हैं कि हम इस पर कुछ भी नहीं कहेंगे ये तस्वीरे आप देखिए तो कुर्सी पर रार कैसे बनेगी सरकार बैठकों का दौर लगातार जारी लेकिन सरकार बनाने की रफ्तार बहुत धीमी